कहानी एक लेखक के घर से शुरू होती है, जहां वह अपनी पत्नी और प्यारी बेटी मिनी के साथ रहता है। मिनी एक चुलबुली और जिज्ञासु बच्ची है, जो हमेशा कुछ नया जानने की कोशिश करती है। लेखक को अपनी किताबों और लेखन में बहुत व्यस्तता रहती है, लेकिन मिनी का मन हर वक्त घूमने फिरने और नई चीज़ों के बारे में सवाल करने में ही लगता है। एक दिन काबुलीवाला, जो एक अफगानी व्यापारी है, घर के पास आता है। उसकी मुस्कान नहीं दिखती और उसका चेहरा कठोर लगता है, जिससे मिनी को डर लगता है। काबुलीवाला अपनी थैली में मसाले और सूखे फल लेकर चलता है, लेकिन वह बहुत उदास और गहरी सोच में डूबा हुआ प्रतीत होता है। मिनी उसे देखती है और उत्सुकता से उससे बात करती है। काबुलीवाला उसे धीरे धीरे अपनी बेटी की कहानियां सुनाने लगता है, जो अफगानिस्तान में रहती है। काबुलीवाला की बातों में इतना प्यार और दर्द था कि मिनी उसका ध्यान खींच लेती है। समय बीतता है और मिनी और काबुलीवाला की दोस्ती गहरी होती जाती है। वह हर दिन उससे मिलकर अपनी बेटी की यादों को साझा करता है, जबकि मिनी उसे अपनी छोटी छोटी परेशानियां और खुशियां बताती है। काबुलीवाला उसे छोटे छोटे उपहार देने लगता है, जैसे सूखे मेवे और फल, और दोनों के बीच एक अजीब सा, नाजुक सा संबंध बन जाता है। लेकिन एक दिन काबुलीवाला अचानक गायब हो जाता है। मिनी बहुत परेशान हो जाती है और सोचती है कि कहीं काबुलीवाला को कुछ हो तो नहीं गया। लेखक और उसकी पत्नी भी चिंतित होते हैं, लेकिन वे किसी कारणवश काबुलीवाला के बारे में ज़्यादा पूछताछ नहीं करते। कई महीने गुजर जाते हैं और मिनी काबुलीवाला को भूलने की कोशिश करती है। फिर एक दिन अचानक काबुलीवाला वापस आता है, लेकिन अब वह पहले जैसा नहीं रहा। वह एक काले और गहरे दुख में डूबा हुआ लगता है। उसकी आंखों में वे पुराने दर्द और उदासी के निशान थे, और अब वह मिनी से पहले की तरह नहीं मिलता। मिनी उसे पहचानती है और दौड़कर उसके पास जाती है, लेकिन काबुलीवाला अब उसे अपने पुराने रिश्ते की तरह नहीं देखता। काबुलीवाला मिनी से कहता है, तुम बड़ी हो गई हो, अब तुम्हें क्या पता मेरे दर्द के बारे में। मेरी बेटी की यादें अब मुझसे दूर जा रही हैं और अब मैं किसी से नहीं जुड़ सकता। मिनी यह सुनकर बहुत दुखी हो जाती है और सोचने लगती है कि क्या वह काबुलीवाला से मिली यादें भी कभी नष्ट हो जाएंगी। अब कहानी में ट्विस्ट आता है। काबुलीवाला अपने देश लौटने की तैयारी कर रहा है। उसे पता चलता है कि उसकी बेटी अब बड़ी हो चुकी है और उसने अपनी मां के कहने पर उसके पास वापस लौटने का निर्णय लिया है। लेकिन काबुलीवाला को यह एहसास होता है कि अब वह और उसकी बेटी एक दूसरे के लिए अजनबी हो चुके हैं। वह घर लौटने से पहले मिनी से एक आखिरी बार मिलता है और उसे अपनी बेटी की तस्वीर दिखाता है। मिनी, जो अब समझ चुकी है कि काबुलीवाला की बेटी के बिना उसका जीवन अधूरा था, काबुलीवाला को अपने घर का एक हिस्सा समझती है। काबुलीवाला अपनी बेटी की यादों में खोया हुआ था, लेकिन वह अब समझता है कि जीवन में कुछ चीज़ें हमेशा के लिए चली जाती हैं और हमें उन पर लगाव छोड़ना होता है। उसकी यात्रा ने उसे एक महत्वपूर्ण सबक सिखाया, रिश्ते, चाहे वो किसी से भी हों, कभी न कभी खत्म होते हैं, लेकिन उनकी यादें हमारे दिलों में हमेशा रहती हैं।